Hey everyone, I hope you all are preparing well for the IBPS PO prelims examination. So IBPS PO prelims का जो पेपर है वो चार को है और मेरा पेपर फ़र्स्ट शिफ्ट में है। तो मैंने सुबह प्रीलिम्स वाला फ्री mock test लगाया था और मैं शाम शाम को आज मैंने ये वाला mock test लगाया है ट्वेंटी ट्वेंटी का, ये previous year paper है। ये इतना अच्छा तो नहीं गया है बट मैंने इसको सोल्व किया था। तो जो लेवल था क्वेश्चंस का वो काफ़ी अच्छा था और जैसा कि आपको पता है कि प्रैक्टिस मॉक में जो क्वेश्चंस का लेवल है वो थोड़ा सा हाई रहता है पेपर से और जो वो अच्छा भी है क्योंकि अगर पेपर में बाई चांस थोड़े हाई लेवल के क्वेश्चंस आ सकते हैं, आ जाते हैं, तो इससे हम नर्वस नहीं होते हैं पेपर के अंदर और हम अच्छे से पेपर को अटैम्प्ट कर लेते हैं। तो अगर आपको ये दोनों mock test देने हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगी, आप वहाँ से क्लिक करके और साइन अप करके ये वाले दोनों mock test दे सकते हैं। और ये वाला, ये वाले दोनों mock test फ्री हैं, previous year वाला भी और ये वाला भी, ये दोनों mock test फ्री हैं। तो आप पेपर से पहले इन दोनों को ज़रूर लगा के जाना और इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। जब आप डिस्क्रिप्शन के लिंक पे क्लिक करेंगे तो एक ऐसा इंटरफेस खुलेगा, वहाँ पे आपको साइन अप पे जाना है और साइन अप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस, नाम, मोबाइल नंबर डाल के आप साइन अप कर सकते हैं। और उसके बाद आप IBPS PO का जो फ्री वाला mock test है ट्वेंटी ट्वेंटी वाला और एक जो दूसरा वाला फ्री mock test है, आप उन दोनों को अटैम्प्ट कर सकते हैं। सो, ये वाला जो mock test आज मैंने लगाया था IBPS PO prelims, ये previous year का पेपर था और जैसा कि सबको पता है कि लास्ट ईयर लेवल बहुत ही ज़्यादा हार्ड आ गया था और ये वाला मेरा mock test कुछ ज़्यादा अच्छा गया नहीं है because of like I was solving mains level questions before that. So English में आए हैं 22.5, then quant में आए हैं 18.75 एंड रीजनिंग में आए हैं 16.75। ये वाले जो नंबर है 16.75 बहुत बुरे हैं बट मैंने एक ही पज़ल अटैम्प्ट की थी इसमें और बाकी की जो पज़ल थी लाइक पता नहीं, but I was not able to solve them and इतने मार्क्स आए हैं sixty two fifty seven point five sorry, और ये परसेंटाइल है। तो अगर आप इस mock test को अटैम्प्ट करते हैं, जो कि आपको करना चाहिए पेपर से पहले previous year paper को, तो आप ये अटैम्प्ट करके अपने जो स्कोर हैं वो कमेंट सेक्शन में शेयर करना, ओके। और जो लिंक है इसका वो भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। Thank you.